मित्रों चे मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चे मातादी चरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगी मित्रों वर्स तुहज्या तेस में अक्षय आवला नौमी कब है चानेगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिकुर्ध है कि अभी तक इस चैनल को साट्रायब नहीं किया है तो शाट्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगे तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे सियर करेंगे मित्रो, हिंदी पंच्यांग के अनुसार कार्तिक मास के सुकल पक्च की नौमे तिथी को आवला नौमी मनाई जाती है और इसे अक्षै नौमी के नाम से भी चना जाता है आवला नौमी के दिन ब्रत रखने से और आवले के पेण की पूजा करने से पुत्र की प्राप्ति होती है, सुक सम्रिधी में ब्रिधी होती है और कई जन्मों के पापों से मुक्ति मिलती है आवले के पेण में भगवान बिश्रु निवास करते हैं इसलिए इस दिन भगवान बिश्रु की विधिवत पूजा करने से पूण्य की प्राप्ति होती है और इस दिन दान पूण्य करने का विश्यस महत्व होता है ऐसी माननेता है कि कार्तिक मास के सुक्ल पक्च की नौमी तिथी से लेकर कार्तिक मास के पोड़िमा तिथी तक भगवान बिश्रु आवले के पेड में बिराजमान रहती है इसलिए अक्चै नौमी के दिन विधिवत आवले के पेड की पूजा करने के साथ इसकी छाया में बैटकर भोजन करना सुभ माना जता है और इस दिन आवले के पेड की पूजा करने के साथ 108 बार परिक्रमा करने से सभी मनुकामनाई पूण होती है और इसके साथ ही इस दिन ब्रत करने से संतान की प्राप्ति होती है मित्रों अब पूजा करने की बिधी को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है मित्रों आवला नौमी के दिन प्राता काल इसनान आधि करने के बाद ब्रत का संकल्प ले और किसी भी आवले के पेड के नीचे जाकर पूजा करने की पेवस्था करे और सुबमगुर्त में आवले के पेड की पूजा करे सबसे पहले आवले के पेड की जण में जल और दूद अरबित करे फिर फूल माला, अच्छत रोली, चंदन फल, मिठाय आदि अरबित करे इसके पच्चात रच्छा सुत्र या कच्चा सुत्र लपेट कर आउले के पेण में 8 या 108 बार परिक्रमा करते हुए पेण में लपेट दे। इसके बाद भगवान विश्डू का ध्यान करके उनकी पूजा अर्जना करें और अपने जीवन में सुक सांती और सम्रधी के लिए प्रातना करें। फिर पूजा समाप्त होने के बाद आउले के पेड के नीचे बैट कर भोजन करें। मित्रों, अब पूजा करने का सुब मुहुरत को भी चान लेते हैं। जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दे की वर्ष तो हज्जा तेश मी अक्छे आवला नौमी 21 नवंबर दिन मंगलबार को मनाई जाएगी। पूजा करने का सुब मुहुरत है 21 नमंबर को सुबह 6 बच कर 30 मिनट से लेकर सुबह 11 बच कर 52 मिनट तक रहेगा। पूजा करने की कुल अओधी है 5 घंटे 22 मिनट। नौमी तिथी प्रारंभ होगी 21 नमंबर को सुबह 6 बच कर 16 मिनट पर। नौमी तिथी समाप्त होगी 22 नमंबर को सुबह 9 मिनट पर।